दोस्तों क्या आपको पता है कि वो ऐसा कौन सा आदमी है जिसकी अस्तियों को चंद्रमा पर दपने आ गया है भाड़स सरकार के उपर 2014 में कितना कर्ज था और 2023 में इस समय कितना कर्ज है दुनिया का सबसे भारी इंसान कौन है दोस्तों ऐसे ही 10 अमेजिंग फैक्ट जानेंगे इस वीडियो में इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंतर जरूर देखिएगा चलिए दोस्तों वीडियो को इस्टाट करते हैं फैक नमबर तेन दोस्तों क्या आपको पता है कि अलबराइस्टाइन के मरने के बाद उनके दिमाग को 1905 में निकाल लिया गया था और यह बात दुनिया को 23 साल बाद 1908 में बताया गया फैक नमबर 9 दोस्तों क्या आपको पता है कि अगर आपके दोस्त आपको अगर कीचन में गिरा देंगे तो आपको उनके उपर धारा 350 के तहट उनके उपर केस कर सकते हैं फैद नमबर एड दोस्तों क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे भारी इंसान कौन है दोस्तों दुनिया का सबसे भारी इंसान अमेरिका के जान ब्राउनर मिनोस थे जिनका वजन 635 किलो गराम था जिन्हें आज तक का सबसे भारी इंसान माना जाता है फैज नुबर 7 दोस्तों क्या आपको पता है कि तो 2014 में भारत सरकार के उपर 55,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, दोस्तो इन की कीमत पिर्णी कीमत की होती है या और फाइफ सक्यालो को पता यू आपको पता है कि एक इंसान ऐसे भी ते माननोलू के नाम से जाना जाता था दोस्तो मांचिल लारेलो को माननोलू के से जाना जाता था यह अपने सीर को 180 डिग्री तक घुमा सकते थे जिने देखकर लोग हैरान हो जाते थे फैक नबर फोर दोस्तों चावल का जर्ष्ट मनाने के लिए उत्री जपान में कलाकार बचे हुए चावल के भूसे से समुद्र के पानी में इतना नमक है कि अगर समुद्र का जल पूरा सूख जाये तो नमक को पूरी धरती पर 500 फिट मोटा परत में पिछाया जा सकता है फैक नमबर दो दोतों गौतम गंभीड ने मृत्यू के बाद अपने सरीर के सारे अंगों को डोनेट करने की घोसरा की है और इन्होंने आईपियल में जीते सारे पैसों को सही धुवे परिवारों के बच्चों के पढ़ाई के लिए डान कर देते हैं और यह गरीबों और जोड़त मंदों के लिए भोजन भी उपलब्द करवाते हैं फैक नमबर वन यूजीन मरले सुमेकर दुनिया के इकलोते ऐसे इंसाने जिनकी अस्तियां चंद्रमा पर दपनाई गई है यानि इनकी कब्र चंद्रमा पर बनाई गई है